क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले। Hello guys, welcome to my YouTube channel Tech Info in Hindi. तो आज से हम शुरू करने वाले हैं पाइथन का ट्यूटोरियल्स। तो पाइथन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, सबसे इजी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है एज कम्पेयर टू सी और जावा। पाइथन का मैं पूरा कोर्स इसमें बताने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको बेसिक से लेकर एडवांस पाइथन तक पूरा आपको बताने वाला हूँ। जैसे आपको मैं दिखा देता हूँ, आपको है ना GUI एप्लीकेशन कैसे डेवलप करना रहता है, जैसे नॉर्मल सा कैलकुलेटर कैसे डेवलप करना है, और जैसे आप देख सकते हो ये Software कैसे डेवलप करना है, जैसे वेब एप्लीकेशन हो, डेस्कटॉप एप्लीकेशन हो, तो ये सब आपको कैसे बनाने हैं पाइथन के अंदर, तो वो सभी चीज़ें हम कवर करेंगे ये पाइथन के tutorial में। तो ये पाइथन के tutorial में आपको पूरा बेसिक से लेके एडवांस डेटाबेस कनेक्शन और GUI ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी और पूरे सीखने को भी मिलेगी। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने ये पाइथन में ये सब डेवलप किया हुआ है, ये कैलकुलेटर नॉर्मल सा कैलकुलेटर डेवलप किया, ये कैनवस यूज़ करके मैंने ये साइन अप साइन इन बनाया हुआ है। इसके आगे भी साइन अप साइन इन करने के बाद कुछ प्रोसीजर होता है जो Software खुलता है, तो वो सब चीज़ें मैंने एक ये सब बनाया हुआ है। तो ये सब चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा। उसके पहले मैं बता देता हूँ पाइथन कहाँ यूज़ हो रहा है आज के टाइम पे और पाइथन का ग्रोथ कहाँ कितने टाइम में कितना हुआ है। तो लास्ट टू थाउजेंड ट्वेल्व से लेके टू थाउजेंड एटीन में पाइथन का बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ हुआ है, जैसे आप देख सकते हो स्क्रीन पे। तो अभी पाइथन और जावास्क्रिप्ट जो बहुत ही डिमांड और बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ हो गए। क्यों ग्रोथ हुए? क्योंकि पाइथन बहुत ही ईजी लैंग्वेज है एज़ कम्पेयर टू दूसरे की लैंग्वेज जो जावा और सी से। तो इसके वजह से ना पाइथन बहुत ही ज़्यादा लोग सीख रहे हैं और पाइथन में एप्लीकेशन वगैरह डेवलपमेंट करना बहुत ईजी है। जैसे वेब एप्लीकेशन हो या फिर है ना आपका डेस्कटॉप एप्लीकेशन हो या फिर कोई भी आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी या फिर मशीन लर्निंग, कुछ भी चीज़ आप सीख रहे हो वो सीखना बहुत ही ईजी है, जो जावा और सी प्लस प्लस में बहुत हार्ड होता है। तो जैसे कि मैं आपको कुछ प्रोग्राम्स कंपेयर करके दिखा देता हूँ, तो हेलो वर्ल्ड ही हमें प्रिंट करना पड़ेगा, तो सी प्लस प्लस में या फिर सी में आपको इतना टाइप करना पड़ता है। जैसे आप देख सकते हो वॉइड मेन, जो कि मेन के अंदर ही आपको प्रिंट और हेलो वर्ल्ड बाद में ये टाइप करके आप रन कर सकते हो, नहीं तो एरर आएगा। ये सब आपको कंपलसरी ये ऊपर दिया हुआ जो इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच, ये आपको कंपलसरी लिखना है ही है। और आपको मैं जावा में दिखा देता हूँ, जावा में आपको क्लास डिफाइन करना पड़ता है, जैसे ये जावा और C plus plus object oriented programming language है और ये पाइथन प्रोसीजर और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड दोनों है, तो इसके वजह से पाइथन बहुत ही ईजी हो जाता है एज कम्पेयर टू सी और जावा। तो अभी आपको जावा में पब्लिक क्लास हेलो वगैरह ये सब लिखने के बाद ही फिर आप हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर सकते हो। अब मैं आप ये पाइथन दिखा देता हूँ, तो पाइथन में आप देख सकते हो सिर्फ प्रिंट हेलो वर्ल्ड आप लिखोगे, इसे रन करोगे, सक्सेसफुली रन हो जाएगा और आपका हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो जाएगा और कुछ भी एरर नहीं आएगा। तो ये बहुत ईजी लैंग्वेज है, आपको इस तरह पता चल गया। तो इस तरह हम बहुत सारे एडिशन वगैरह और बहुत सारे प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें मैं आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाऊंगा। और ये पाइथन बहुत सारी जगह यूज़ हुआ जा रहा है। तो जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, तो गूगल, यूट्यूब और पिंटरेस्ट वगैरह ऐसे कई जगह है जहाँ पाइथन का यूज़ किया जा रहा है और पाइथन से हमारे वेब एप्लीकेशन और डेस्कटॉप एप्लीकेशन डेवलप किए जा रहे हैं। अब मैं तो आपको बेसिक से सिखाऊंगा, बेसिक से लेकर हम एडवांस तक जाएंगे। तो इसके बाद फिर आप कहीं जॉब करने जाओगे तो आप अपने रेज्यूमे में कहीं भी इंटरव्यू दे रहे हो तो आप अपने रेज्यूमे में लिख सकते हो कि आपको पाइथन आता है। वो पाइथन से आपको कौन से कौन से जॉब मिल सकते हैं, जैसे आप देख सकते हो वेब डेवलपमेंट मिल सकता है, या फिर आप है ना जियो एप्लीकेशन डेवलपमेंट मिल सकता है, या फिर आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट या मशीन लर्निंग के वगैरह ये सब जॉब आपको मिल सकते हो। जॉब की रिक्वायरमेंट भी बहुत ही ज़्यादा पाइथन के। तो जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, हम चले जाते हैं ये पाइथन के जॉब की, तो आप देख सकते हो इधर two thousand four hundred thirty eight से भी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है जॉब के लिए, जो ये मुंबई, ओनली मुंबई में इतने सारे पाइथन के लिए रिक्वायरमेंट है। पाइथन बहुत ही फास्ट ग्रोथ हुआ है, इसके लिए पाइथन ज़्यादातर लोग सीख रहे हो। पाइथन सीखना बहुत ही ईजी है। जो स्टूडेंट हो आप, अभी आपको पहले के लैंग्वेज नहीं आते सी जावा, तभी भी आप पाइथन बहुत ईजिली और बहुत फास्ट सीख जाओगे एज़ कम्पेयर टू दूसरे लैंग्वेज से। इसमें ज़्यादा सिंटेक्स वगैरह जो भी इनके है बहुत ही ईजी बनाए हुए, बहुत ही क्लियर है, तो जिससे आपको प्रॉपरली समझ में आ जाएगा। और पाइथन के जो कोड रहते हैं वो आप किसी के लर्न करोगे तो वो भी आपको ईजिली समझ में आ जाएगा जब आपको पाइथन लैंग्वेज आएगा। और आपको पहले से सी जावा लैंग्वेज आते हैं, तो काफ़ी लोगों को सी जावा लैंग्वेज आते हैं पर उनको नहीं पता रहता कि Software कैसे डेवलप करना रहता है, एप्लीकेशन कैसे डेवलप करना रहता है। वो बस लैंग्वेज सीख जाते हैं पर उनको पता नहीं रहता कि उसे ई एक्स ई फाइल जो कि Software की फाइल में कैसे कन्वर्ट करे। तो वो लोग वहाँ तक तो सीख जाते हैं, वो नॉर्मल चीज़ें जो कैलकुलेशन करना है, हेलो वर्ल्ड, पैलिंड्रोम, ऐसे काफ़ी प्रोग्राम जो सीख जाते हैं, पर उसे बाद में फिर आगे वो जब एडवांस लेवल में करने जाते हैं तो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है, तो वो लैंग्वेज ही छोड़ देते सीखना। तो इसके वजह से वो लोग पाइथन करेंगे बहुत ही ईजिली और बहुत ही फास्ट वो पाइथन लैंग्वेज सीख जाएंगे और एप्लीकेशन डेवलपमेंट करना भी बहुत ही जल्दी सीख जाएंगे। और जो लोग को सी जावा नहीं आता है तो इन लोगों के लिए भी बेनिफिट है, वो लोग पाइथन से शुरू करेंगे तो पाइथन बहुत ही ईजी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो पाइथन सीखने के बाद में फिर आप है ना सी जावा ये सब सीख सकते हो। तो आपको पाइथन से आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता रहेगा कि ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चलती कैसे, ये Software कैसे चलते हैं, Software रन कैसे होते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको पाइथन के थ्रू पता रहेगा। बाद में फिर आप जावा या सी ये दूसरी चीज़ें आप सीख सकते हो बहुत ही ईजिली। तो मैं आपको एक कोर्स में क्या क्या सिखाने वाला हूँ ये आपको मैं सबसे पहले बता देता हूँ। तो हम सीखने वाले जो पाइथन के बेसिक ऑपरेटर कैलकुलेशन, बाद में फिर स्ट्रिंग, बाद में कंडीशन और लूप क्या होते हैं, फंक्शन, लिस्ट, टूपल, डिक्शनरी, ये सब चीज़ें क्या होती है, ये सब बेसिक सिंटेक्स वगैरह ये हम सीखने वाले, जिसमें मैं आपको कुछ प्रोग्राम्स करके दिखाऊंगा, कुछ एक्सरसाइज भी दूंगा। तो वो सब चीज़ें आप कंप्लीट करोगे तो जिससे आपको बेसिक एकदम क्लियर हो जाएगा। बाद में फिर हम देखेंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, जैसे हम जावा और सी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, ये प्रोसीजर और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड दोनों है। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग देखेंगे, बाद में फिर हम अपना खुद का GUI एप्लीकेशन बनाएंगे और फिर आपको है ना एडवांस लेवल जो GUI एप्लीकेशन में आपको डेटाबेस से कनेक्शन करने कैसे करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो जैसे आप देख सकते हो ये कैलकुलेटर, ये GUI एप्लीकेशन है, इसके अंदर कोई भी डेटाबेस कनेक्शन नहीं है जिसमें आपको यूज़र का data, sign up, email address वगैरह कुछ भी स्टोर नहीं होगा, यह नॉर्मली कैलकुलेट करके आपको वैल्यू देगा। और आपको मैं दूसरा ऐप दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो साइन अप साइन इन, तो इसके अंदर मैंने डेटाबेस कनेक्शन किया है, तो जिसमें यूज़र अपना ईमेल एड्रेस वगैरह जो भी डालेगा वो एक डेटाबेस होता है जो बैकएंड में रहता है, तो वहाँ यूज़र का डेटा स्टोर होएगा। तो वो सब चीज़ें हम सीखेंगे।
आप रोज़ एक से डेढ़ घंटा निकाल के पाइथन के कोर्स को फॉलो करोगे, इसे स्टडी करोगे और आप साथ में कंटिन्यू प्रैक्टिस करते रहोगे तो दस से पंद्रह दिन में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा और आपको अस्सी परसेंट पाइथन के सिंटैक्स कैसे रन करना है, कितने सिंटैक्स है, कितने मॉड्यूल्स है वगैरह सभी चीज़ों के बारे में पता चल जाएगा और आप इसमें कैसे GUI प्रोग्राम वगैरह बना सकते हो, सब चीज़ें पता चल जाएगी आपको। और साथ में कंटिन्यू प्रैक्टिस करते रहना, तो जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए बेहतर रहेगा। तो आप कहीं भी प्रोग्राम रन करने जाओगे तो आप अटकोगे नहीं। काफ़ी लोग बस वीडियो देखते हैं, प्रैक्टिस नहीं करते, तो आप वीडियो देख रहे हो नो प्रॉब्लम, बाद में आपको जब भी टाइम मिले आप प्रैक्टिस कीजिए। सभी वीडियो के सोर्स कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप ले सकते हो सोर्स कोड और बाद में फिर आप उसे आप रन कीजिए। कुछ एरर आए सोर्स कोड के थ्रू आप देख के ईजिली पता कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। हम Next Video में सीखेंगे कि पाइथन इंस्टॉल कैसे करते हैं और इसमें हम प्रोग्राम रन कैसे करते हैं। तो इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप विजिट कर सकते हो। और आपको पूरी प्लेलिस्ट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप ये कुछ डायरेक्ट सर्च करके वीडियो देख रहे हो तो प्लेलिस्ट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप पूरा tutorial सीख सकते हो हर एक एक वीडियो देखकर। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो या तो वीडियो को लाइक कीजिए। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके जाइए, जिससे आपको बहुत सारे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो ऐसे कोडिंग के रिलेटेड मिलते रहेंगे। Thank you so much watching this video.